Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे ढाबा स्टाइल ग्रेवी की रेसिपी। आज हम बनाएंगे anda do pyaza. इसे anda do pyaza के नाम से क्यों जाना जाता है ये तो आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तब आपको पता चलेगा। खैर जो भी हो, बहुत ही बढ़िया अंडे की ये ग्रेवी बनकर तैयार होती है। और हाँ, हमारे चैनल पर हमने अंडे की बहुत सी ग्रेवी और बहुत सी रेसिपी शेयर की है। अगर आपने वो नहीं देखी है और आप देखना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल पर egg recipes की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। anda do pyaza बनाने के लिए हम ग्रेवी के लिए कुछ प्रिपरेशन करेंगे। तो हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ की प्याज को रफली चॉप कर लिया है। मिक्सी जार में हम इसका फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इसी के साथ हमने दो बड़ी साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसे भी हमने रफली चॉप कर लिया है और इसका भी हम मिक्सी में पेस्ट बनाएंगे। और बीस काजू लिए हैं, इसी के साथ आधा नारियल लिया है, नारियल को हमने स्लाइसिस में काट लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर हम काजू और नारियल का भी एक पेस्ट बना लेंगे। तो इस ग्रेवी में हम प्याज दो बार डालेंगे। तो पहले हमने जो प्याज ली थी उसका हमें पेस्ट बनाना है और इसी के साथ हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ की प्याज अलग से ली है, जिसे हमने क्यूब्स में काट लिया है। और इसी के साथ हमने यहाँ पर उबले हुए बारह अंडे लिए हैं। तो इन अंडों को अच्छे से बॉईल कर कर हमने छील लिया है और अब हम इनको फोर्क से प्रिक कर लेंगे। तो इन अंडों को प्रिक करने से क्या होगा कि जब हम इनको फ्राई करेंगे तो ये तेल में फूटेंगे नहीं और ग्रेवी का, मसालों का टेस्ट अंडों के अंदर तक अच्छे से पहुंच जाएगा। अंडे बिल्कुल भी फीके फीके नहीं लगेंगे। अंडों को अच्छे से प्रिक कर लेने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इन मसालों को अंडों के साथ अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये इस पर अच्छे से कोट हो जाए। इससे क्या होगा कि अंडों का एक अलग फ्लेवर होगा, ये बिल्कुल भी फीके फीके नहीं लगेंगे। और अब हमने एक पैन में तीन से चार tbsp तेल अच्छे से गरम कर लिया है और हमने जो प्याज क्यूब्स में काट कर रखी हुई है उसे हम तेल में डालकर फ्राई करेंगे। तो इस प्याज को हमें तेल में ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस मीडियम फ्लेम पर इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये थोड़ी सॉफ्ट ना होने लगे। तो तकरीबन एक मिनट तक फ्राई करने के बाद हम इनको तेल में से निकाल लेंगे।
तो पहले हमने तेल में प्याज को फ्राई करके निकाल लिया। अब उसी तेल में हम अंडे डाल देंगे और अंडों को फ्राई करेंगे। अंडों को फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे। फ्राई करने के दरमियान हमें अंडों को उलट पुलट करते रहना है ताकि हर तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो जाए और अंडों पर मसालों की एक क्रिस्पी लेयर बन जाए। तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने के बाद हम अंडों को तेल में से निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ पर तेल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही रखी थी और इसी तेल में हम ग्रेवी बनाएंगे, क्योंकि इसी तेल में हमने अंडों को फ्राई करके निकाला है तो अंडों का जो फ्लेवर होगा वो तेल में रिलीज़ होगा, तभी लगेगा कि हाँ हमने अंडे वाली ग्रेवी बनाई है। और अब हमें तेल में डाल देना है हाफ टी स्पून जीरा, एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो हरी इलायची। जैसे ही जीरा चटकने लगेगा हमने जो प्याज का पेस्ट बनाकर रखा है वो इसमें डाल देंगे। और प्याज को हमें तेल में तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया और इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक tbsp अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम प्याज के साथ थोड़ा फ्राई कर लेंगे ताकि इसकी कच्ची स्मेल दूर हो जाए। अदरक लहसुन को एक से डेढ़ मिनट तक तेल में फ्राई करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तो तेल मुझे यहाँ पर थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने दो से तीन tbsp तेल और डाल दिया। और इसी के साथ हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा है उसे हम इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक tsp लाल मिर्च पाउडर, एक tsp धनिया पाउडर, हाफ tsp जीरा पाउडर और ग्रेवी को बढ़िया सा कलर देने के लिए हमने लिया है एक tsp कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो टमाटर के पेस्ट के साथ ही हमने इसमें सारे सूखे मसाले डाल दिए। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि टमाटर का पानी ड्राई ना होने लगे और मसाले अच्छे से भून ना जाए। तो यहाँ पर हमने anda do pyaza बनाते वक्त प्याज और टमाटर का पेस्ट इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो प्याज और टमाटर को कद्दूकस करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लो फ्लेम पर मसालों को भूनते हुए दस मिनट हो गई है और आप देखेंगे कि टमाटर का पानी भी ड्राई हो गया है और मसाले अच्छे से भून चुके हैं। इसमें से तेल भी रिलीज़ होने लगा है। और इस स्टेज पर हमने जो नारियल और काजू का पेस्ट बनाकर रखा है उसे हम इसमें डाल देंगे। मिला लेंगे इसे और पाँच से सात मिनट के लिए इसे भी भून लेंगे।
तो जब भी हम ग्रेवी में काजू का पेस्ट डालते हैं तो हमें इसे बीच-बीच में चलाते रहना होता है, अगर नहीं चलाएंगे तो नीचे दाग भी लग सकता है। तो यहाँ पर हमने ग्रेवी को काजू और नारियल के पेस्ट के साथ पाँच से सात मिनट के लिए और पका लिया है। और इस स्टेज पर हमने जो अंडे और प्याज फ्राई करके रखी हुई है वो हम इसमें डाल देंगे। तो अब आपको समझ में आया होगा कि इसे हम anda do pyaza क्यों कहते हैं, क्योंकि हमने प्याज का दो बार इस्तेमाल किया। पहले हमने प्याज का पेस्ट बनाकर डाला और फिर प्याज के क्यूब्स को फ्राई करके उसे अंडों के साथ डाल दिया। और इसी के साथ हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। तो हमने दो कप जितना पानी डाल दिया है इसमें। वैसे अगर आप इसे ढाबा स्टाइल में बना रहे हैं तो ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी ही होगी, तो दो कप पानी इसमें बहुत है। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और एक tsp जितनी भुनी हुई कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ एक चौथाई tsp गरम मसाला डालकर अच्छे से मिला लेंगे। और अब हमें इस ग्रेवी को लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लेना है। तो इसे कवर करके पकाएंगे। तो कसूरी मेथी गरम मसाला डालने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा ढाबा स्टाइल anda do pyaza बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें दो से तीन tbsp जितना बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और इसी के साथ हमने यहाँ पर तीन छोटी हरी मिर्च ली है और हरी मिर्च को हमने सेंटर में से काट लिया है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए कितनी मज़ेदार हमारी anda do pyaza की ढाबा स्टाइल ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और हाँ, रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।